Hello everyone, welcome to study Chakra. तो बच्चों, इस वीडियो में हम बात करेंगे absolute temperature स्केल की, या फिर आप इसको बोल सकते हो Kelvin Scale. ये Ideal Gas equation से रिलेटेड है और ये सारी चीज़ें क्या है ये हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। लास्ट वीडियो में हम लोग दो टेम्परेचर स्केल्स के बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं, सेल्सियस स्केल और फ़ारेनहाइट स्केल। इनके बीच में क्या रिलेशन था ये भी हम देखेंगे, और इस वीडियो में उन दोनों टेम्परेचर स्केल का और ये Kelvin Scale का क्या रिलेशन है ये भी हम देखेंगे, ताकि आप एक टेम्परेचर स्केल से दूसरे टेम्परेचर स्केल में किसी भी टेम्परेचर को कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। देखो, अगर हम लिक्विड वाला कोई थर्मोमीटर यूज़ करते हैं, जैसे आप मर्क्यूरी थर्मोमीटर यूज़ करते हो, तो मर्क्यूरी एक लिक्विड है। लिक्विड का प्रॉब्लम यह है कि अलग-अलग लिक्विड अलग-अलग तरीके से एक्सपैंड होती है टेम्परेचर बढ़ाने पे। मतलब अगर आपके पास तीन अलग-अलग लिक्विड है और आपने तीनों का टेम्परेचर एक जैसा बढ़ाया तो तीनों लिक्विड एक जैसा एक्सपैंड नहीं होगी। ठीक है, कोई लिक्विड कम एक्सपैंड होगी तो कोई ज़्यादा एक्सपैंड होगी। इसके लिए अगर आप तीनों लिक्विड्स का यूज़ करके अगर आप अलग-अलग थर्मोमीटर बना रहे हो तो आपको टेम्परेचर की मार्किंग भी अलग-अलग करनी होगी, क्योंकि हर लिक्विड एक जैसा एक्सपैंड नहीं होता। लेकिन ये प्रॉब्लम तब सॉल्व हो जाती है जब आप गैस यूज़ करते हो, क्योंकि लगभग हर गैस जो है वो एक जैसे ही एक्सपैंड होता है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपने कौन सा गैस लिया है। तो फिर हमने सोचा कि चलो हम लिक्विड के बजाय थर्मोमीटर में गैस यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, हम यहाँ पे बात करेंगे Ideal Gas की ही। एक्चुअली Ideal Gas में कुछ लॉज होते हैं। Ideal Gas मतलब वो गैस होता है जो कुछ लॉज को ओबे करता है, कुछ लॉज के हिसाब से वो चलता है। वो लॉज क्या है वो हम देख लेते हैं। देखो, लिक्विड की जो हम प्रॉपर्टी देख रहे थे वो थी उसकी वॉल्यूम, उसका वॉल्यूम मतलब लिक्विड का वॉल्यूम टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। टेम्परेचर बढ़ाओगे वॉल्यूम बढ़ जाएगा। यहाँ पे हम अब गैस यूज कर रहे हैं तो गैस के प्रॉपर्टीज को देखेंगे जो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। यहाँ पे गैस के दो प्रॉपर्टीज जनरली हम देखते हैं, प्रेशर और वॉल्यूम, क्योंकि लिक्विड का तो भाई के केस में हमने वॉल्यूम चेक किया हुआ था। यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रेशर और वॉल्यूम, ये दोनों चीजें देखेंगे कि किस तरीके से टेम्परेचर चेंज करने पर बदल जाती है। ठीक है, अच्छा, अगर हम कोई गैस ले रहे हैं Ideal Gas, तो उस केस में देखो होता क्या है कि अगर आप टेम्परेचर चेंज नहीं करते हो तो गैस का प्रेशर और वॉल्यूम अगर आप मल्टीप्लाई करो, चाहे कोई भी प्रेशर हो और उस प्रेशर पे जो भी वॉल्यूम हो, ये दोनों हमेशा कांस्टेंट होंगे। इसका जो प्रोडक्ट होगा वो हमेशा कांस्टेंट होगा। मतलब अगर आप टेम्परेचर चेंज नहीं कर रहे हो, प्रेशर बढ़ाओगे वॉल्यूम कम हो जाएगा, वॉल्यूम बढ़ाओगे प्रेशर कम हो जाएगा, लेकिन इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो कांस्टेंट होगा। ये एक लॉ है, इस लॉ को बोला जाता है Boyle's law. This is known as Boyle's law.
ठीक है, आइडियल गैस एक और इक्वेशन फॉलो करती है, जैसे कि अगर सपोज करो हम प्रेशर और टाइम इन दोनों को divide, sorry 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 volume और टाइम इन दोनों को डिवाइड कर दें ना, इस केस में हमको क्या करना है ना कि प्रेशर कांस्टेंट रखना है। मान लो आप गैस का प्रेशर चेंज नहीं कर रहे हो, तो उसके वॉल्यूम और टाइम का जो रेशियो, सॉरी टाइम बोल रहा हूँ मैं, टेम्परेचर है, sorry I am extremely sorry, it is temperature. Volume और टेम्परेचर का जो रेशियो है ये भी हमेशा कांस्टेंट होगा। अब थोड़ा सा यहाँ पे आप गौर करना, वैसे इस लॉ को बोला जाता है चार्ल्स लॉ, लेकिन यहाँ पे जो टी आपने लिख रखा है ये टेम्परेचर एक्चुअली सेल्सियस में नहीं है, बल्कि हमने क्या किया, जो सेल्सियस में टेम्परेचर था, मान लो सेल्सियस में टेम्परेचर उसका टी, स्मॉल टी है, तो हमने उसके अंदर 273.15 ऐड कर दिया। अब ये जो पूरी क्वांटिटी है इसको मैं कैपिटल टी लिख रहा हूँ। अभी कैपिटल टी है क्या एक्चुअली में, ये आपको अभी थोड़ी देर बाद पता चलेगा। पर हमने ये गौर किया कि अगर डिग्री सेल्सियस वाले टेम्परेचर, ये डिग्री सेल्सियस वाला टेम्परेचर है, जैसे 30 डिग्री सेल्सियस है, तो 30 डिग्री सेल्सियस में आप क्या करो, 273.15 ऐड कर दो, ये पूरी क्वांटिटी आपकी कैपिटल टी कहलाई। तो एक्चुअली में कैपिटल टी टेम्परेचर ही है, लेकिन हमने डिग्री सेल्सियस में 273.15 ऐड किया। इससे क्या हुआ कि ये जो कैपिटल टी मिला इसका और वी, इन दोनों का जो रेशियो है वो हमेशा कांस्टेंट रहा किसी भी गैस के लिए। अगर, अगर सपोज करो हम प्रेशर को कांस्टेंट रखते हैं तो ये दो इक्वेशन हमको मिला जो गैस फॉलो कर रहा था। अब सुनो, अगर इन दोनों गैस से देखा जाए, इसको मैं हटा देता हूं, अगर मैं इन दोनों गैस या इन दोनों इक्वेशन को आप देखोगे और कंपेयर करोगे तो यहाँ पे देखो P जो है वो न्यूमरेटर में है, दोनों के न्यूमरेटर में V भी है, डिनोमिनेटर में T भी है। तो P भी कांस्टेंट है और V upon T भी कांस्टेंट है, मतलब ये पूरा पार्ट आपका क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। ये जो इक्वेशन आपके सामने आया है इसको हमने बोला ideal gas equation, this is ideal gas equation. इस इक्वेशन को जो भी गैस फॉलो करेगा उसको हम आइडियल गैस बोलेंगे, और फिलहाल हम मान के चल रहे हैं कि हम आइडियल गैस यूज कर रहे हैं। यहाँ पे देखो कि अगर ये इक्वेशन कोई फॉलो कर रहा है गैस, तो ये बाकी दो इक्वेशंस भी अपने आप फॉलो करेंगे, क्योंकि ये इक्वेशन इन दोनों से ही आया है। ओके, यहाँ पे एक्चुअली में जो आपका कांस्टेंट है उस कांस्टेंट को हम n इंटू आर लिखते हैं, और यहाँ पे n जो है it is nothing but number of moles of gas, number of moles of gas, और आर एक कांस्टेंट है जिसको बोला जाता है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, जिसका वैल्यू 8.314 है, और इसका अगर आप यूनिट देखोगे तो 8.314 जूल पर मोल केल्विन। ओके, तो आपका इक्वेशन अगर आप देखोगे तो बन जाएगा P V is equal to N R T. बस ये और ये दोनों इक्वेशन एक ही चीज़ है। बस यहाँ पे देखो जो हमारा कांस्टेंट आ रहा था ना, उस कांस्टेंट को हमने एन आर लिख दिया। इस N R is nothing but constant, जिसमें एन नंबर ऑफ मोल्स है, आर जो है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है। P V is equal to N R T ideal gas equation है। ये जो भी गैस फॉलो करेगा उसको हम Ideal Gas बोलेंगे। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दो कि अगर सपोज करो मैं कोई डिवाइस यूज करता हूँ जो मैं थर्मामीटर बना रहा हूँ, अगर मान लो मैं कोई थर्मामीटर बना रहा हूँ तो एक डिवाइस होगा और वो डिवाइस क्लोज्ड होगा, उसके अंदर हम गैस भर देते हैं। गैस भरने के बाद मान लो जैसे ये डिवाइस है, इसमें हमने गैस भर दिया, तो एक बार आपने गैस भर दिया तो ये गैस पूरे वॉल्यूम को ऑक्यूपाई कर लेगा, तो आपका वॉल्यूम हो जाएगा कांस्टेंट। तो इस केस में देखो कि हमने जो लिखा था P V upon T is equal to constant, तो ये वी अगर यहाँ पे नीचे चले जाए तो भाई वी भी कांस्टेंट हो गया, क्योंकि वॉल्यूम तो अब हम चेंज कर नहीं रहे इसका, थर्मामीटर का या जो भी हमने डिवाइस यूज़ किया है उस कंटेनर का वॉल्यूम तो चेंज कर नहीं रहे, तो ये पूरा का पूरा अपने आप में कांस्टेंट हो जाएगा। तो P is equal to some constant into T ऐसा आप लिख सकते हो अगर ये टी वहां भेज दो तो। That means P is directly proportional to T. ये रहा आपका मेन इक्वेशन। इसके बेस पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक थर्मामीटर बनाएंगे। मतलब अगर आपका वॉल्यूम कांस्टेंट है गैस का तो प्रेशर जो है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। यहाँ पे देख लो आप, तो आप जैसे जैसे प्रेशर बढ़ाओगे या जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो वैसे वैसे गैस का प्रेशर बढ़ेगा। ओके, और हमने क्या किया, प्रेशर के बेसिस पे हम टेम्परेचर यहाँ पे मेजर कर रहे हैं, पर ध्यान रहे आपका वॉल्यूम यहाँ पे हमने फिक्स कर रखा है। तो इसको बोला जाता है कांस्टेंट वॉल्यूम गैस टेम्परेचर, मतलब गैस का वॉल्यूम कांस्टेंट करके, sorry constant volume gas thermometer, मतलब एक ऐसा थर्मोमीटर जो गैस थर्मोमीटर है जिसमें हमने गैस का वॉल्यूम कांस्टेंट कर रखा है। Then pressure will be directly proportional to temperature. Okay, T, और ये ध्यान है ना कि आपका जो कैपिटल टी है वो डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर नहीं है, बल्कि डिग्री सेल्सियस वाले टेम्परेचर में हमने एक नंबर ऐड कर दिया है 273.15। तो ये पूरी क्वांटिटी आपकी कैपिटल टी है। अब उसके बाद हमने क्या किया, देखो यहाँ पे ग्राफ प्लॉट किया। ग्राफ प्लॉट किया हम लोग ने प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में। तो ये ग्राफ देखो कैसे गया। मान लो आपका ग्राफ कुछ ऐसे था, हमने एक पर्टिकुलर गैस लिया और ये मान लो यहाँ पे आपका जीरो डिग्री सेल्सियस है। ओके, मान लो किसी पर्टिकुलर पॉइंट से हमने स्टार्ट किया और ये गैस में यहाँ पे प्रेशर प्लॉट किया है और यहाँ पे टेम्परेचर प्लॉट किया है। टेम्परेचर हम लोगों ने डिग्री सेल्सियस में ही प्लॉट किया। हमने ये देखा, ऑब्वियस सी बात है कि आपका प्रेशर और टेम्परेचर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो ऐसे केस में जब ग्राफ प्लॉट किया गया तो ये ग्राफ आया स्ट्रेट लाइन इस तरीके से।
मान लो कोई पर्टिकुलर गैस ए है और इसका ग्राफ आपको मिला एक स्ट्रेट लाइन। अब ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ किसी इस पॉइंट पे टच कर रही है, इसका मतलब क्या, इस पॉइंट पे कुछ ना कुछ प्रेशर होगा और इस पॉइंट पे आपका टेम्परेचर जीरो है। हमने टेम्परेचर और कम कर दिया। देखो हमने क्या किया था, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर से हमने स्टार्ट किया था, इस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे आपका कुछ ना कुछ प्रेशर होगा और धीरे धीरे हम टेम्परेचर कम करते गए, क्योंकि आपका ये स्ट्रेट लाइन है तो आप टेम्परेचर कम करोगे तो प्रेशर भी कम होता जाएगा और हमको एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिला। इसने वाई एक्सिस को यहाँ पे कट किया है, इसका मतलब क्या, जीरो डिग्री सेल्सियस पे गैस का इतना प्रेशर है। हमने टेम्परेचर को और कम कर दिया, हम नेगेटिव में चले गए टेम्परेचर, तो प्रेशर भी कम होता चला गया। अब इसमें देखो गड़बड़ क्या है, किसी एक पॉइंट के बाद क्योंकि हमने टेम्परेचर काफी कम कर रखा है तो अब गैस गैस नहीं होगा, क्योंकि किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे गैस कंडेंस होकर लिक्विड बन जाएगा और फिर और टेम्परेचर आप कम करते जाओगे तो फिर वो लिक्विड सॉलिड भी बन जाता है, है ना। तो एक पर्टिकुलर टाइम ऐसा आएगा जिसके बाद हम टेम्परेचर कम नहीं कर पाएँगे। अगर कम कर दोगे तो फिर वो गैस नहीं होगा, फिर वो लिक्विड में कन्वर्ट होना चालू हो जाएगा। तो अगर मान लो हम यहाँ कहीं रुक जाते जहाँ तक वो गैस है वहीं तक आप टेम्परेचर कम कर दो, ओके। और अगर हम इमेजिन करें, जिस इमेजिन करें कि भाई इसके बाद भी टेम्परेचर कम करने के बाद भी अगर ये गैस रहा तो, वैसे तो कर नहीं पाओगे, पर इमेजिन कर लो अगर टेम्परेचर कम करने के बाद भी ये गैस रहता है तो आपका ये ग्राफ कहाँ जाएगा ग्राफ। तो जाहिर सी बात है कि अगर वो स्ट्रेट लाइन है तो इसके बाद भी अगर ये गैस ही रहता तो ये स्ट्रेट लाइन में ही कहीं जाएगा और यहाँ पे एक्स एक्सिस पे आके कहीं ना कहीं वो टच कर देगा, समझे। अब यहाँ पे जब वैल्यू चेक किया गया कि एक्स एक्सिस पे कहाँ टच कर रहा है तो ये पता चला कि 273.15 डिग्री सेल्सियस पर इस ग्राफ को वो काट रहा है। अगर ये गैस टेम्परेचर कम करने पर होता तो इसको बोलते हैं एक्स्ट्रापोलेशन। एक्स्ट्रापोलेशन, एक्स्ट्रापोलेशन का मतलब कि भाई देखो इसके पहले के वैल्यूज तो हम निकाल नहीं पाए, इससे कम वैल्यूज हम निकाल नहीं पाए, पर इसका जो पिछला हमारे पास इंफॉर्मेशन या डेटा था उस हिसाब से हमने इसको एक्स्ट्रापोलेट किया और माना कि आगे भी क्या होगा, स्ट्रेट लाइन होगा। और यहाँ पे ये minus two seventy three point one five degree Celsius पे कट करता है। इसका मतलब ये एक ऐसा टेम्परेचर है, ध्यान से देखना, इसको कट कर रहा है ना, ये एक ऐसा टेम्परेचर है जहाँ पे गैस का प्रेशर जीरो हो गया। Minus two seventy three point one five degree Celsius is that pressure where is, is that temperature where pressure of the gas becomes zero.
हमने बोला एक काम करते हैं यार, इसको किसी दूसरे गैस के साथ देखते हैं। तो हमने कोई दूसरा गैस लिया। अब जाहिर सी बात है कोई दूसरा गैस है तो दूसरा गैस का इसी टेम्परेचर पे प्रेशर कुछ और होगा। तो ये ग्राफ यहाँ से स्टार्ट हुआ। अगेन ये ग्राफ भी टेम्परेचर कम कर रहे हो तो आप देखोगे कि ये स्ट्रेट लाइन में ही आ रहा है और ग्राफ कहीं और कट कर रहा है। जब इस गैस के लिए भी एक्स्ट्रापोलेशन किया गया तो इंटरेस्टिंगली ये पता चला कि ये ग्राफ भी एक्स एक्सिस को यही minus two seventy three point one five degree Celsius पे कट कर रहा है। दूसरे गैस हमने ले लिया, दूसरा गैस मान लो उसका प्रेशर कुछ और था और कहीं और से हमने स्टार्ट किया तो वो स्ट्रेट लाइन फॉलो कर रहा था, पर उसका एक्स्ट्रापोलेशन भी उसको minus two seventy three point one five degree Celsius पर ही लेके जा रही थी। कोई भी गैस एक्स्ट्रापोलेशन के बाद, एक्सटेंड करने के बाद minus two seventy three point one five degree Celsius से पीछे नहीं जा पा रही थी। और इस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे चाहे कोई भी टेम्परेचर का गैस आपने कहीं से भी स्टार्ट किया हो प्रेशर से, फाइनली सारे गैस का जो प्रेशर है वो minus two seventy three point one five degree Celsius पे जीरो हो जा रही थी। ये बड़ा इंटरेस्टिंग नंबर था, इसको नोट डाउन कर लिया। और फिर धीरे धीरे फाइनली पता चला कि इस दुनिया में कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट नहीं है जिसका टेम्परेचर आप इससे नीचे ले जा पाओगे। इनफैक्ट इस, इस लोएस्ट टेम्परेचर पे भी आप पहुंचा नहीं पाओगे। तो जो साइंटिस्ट केल्विन था उसने क्या सोचा कि भाई जब टेम्परेचर इससे नीचे जा ही नहीं सकता किसी चीज़ का, तो हम इसके नीचे के टेम्परेचर की बात ही नहीं करेंगे। तो क्यों नहीं एक काम करते हैं, इसी को सबसे लोएस्ट टेम्परेचर मान के चलते हैं और इसी टेम्परेचर को हम ज़ीरो मान लेते हैं, और आपका जो टेम्परेचर स्केल है वो हम यहीं से शुरू करते हैं, इसी को ज़ीरो मान के शुरू करते हैं। अब ये सारा खेल जो है वो हम लोगों ने डिग्री सेल्सियस वाले टेम्परेचर का यूज करके किया था। तो केल्विन ने क्या किया कि टेम्परेचर स्केल में कुछ बदलाव नहीं किया, बस उसका जो ज़ीरो वाला वैल्यू है वो नीचे शिफ्ट कर दिया minus two seventy three point one five degree Celsius पे, और बोला इसको ज़ीरो मान लो और उसके बाद डिविजन्स वैसे ही रहने दो जैसे आपका सेल्सियस स्केल में है, कुछ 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 नहीं करना है। बस यहाँ ज़ीरो जो आप यहाँ से स्टार्ट कर रहे हो ना, आप यहाँ से ज़ीरो स्टार्ट करो और यहीं से नंबरिंग कर दो। तो इसका मतलब जैसे हम लोगों ने बात की थी सेल्सियस स्केल में, एक तो आइस पॉइंट होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस का, उसके बाद एक एक डिग्री बढ़ा के हम क्या करते हैं यहाँ पे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे जाते हैं। हंड्रेड डिग्री सेल्सियस जो कि उसका स्टीम पॉइंट है। हमने क्या किया था, इसको हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया था और एक पार्ट को हमने वन डिग्री सेल्सियस बोला था। केल्विन ने क्या बोला कि भाई देखो वो और नीचे चला गया। केल्विन ने बोला जब इस हर एक चीज़ का लोएस्ट टेम्परेचर जो है वो minus two seventy three point one five degree Celsius ही है ना, तो तुम क्या करो, ये जो तुम्हारे पास माइनस, ये दिख रहा है ना आप लोग को, हाँ, minus two seventy three point one five degree Celsius है ना, एक काम करो मेरे स्केल पे इसी को ज़ीरो मान लो।
और हमने इसको जीरो Kelvin बोल दिया। एक और चीज, इस जीरो Kelvin को हम लोग एब्सोल्यूट जीरो के भी नाम से जानते हैं, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। तो वर्ड एब्सोल्यूट जो है वो Kelvin Scale के यूज होता है, और ये जो स्केल तैयार किया है केल्विन ने, इसको हम लोग एब्सोल्यूट टेम्परेचर स्केल भी बोलते हैं, एब्सोल्यूट टेम्परेचर स्केल। और एब्सोल्यूट टेम्परेचर स्केल को आप देखोगे कभी भी कैपिटल टी से डिनोट किया जाता है। अगर आप इसको स्मॉल टी से डिनोट कर रहे हो तो ये वाला हमेशा कैपिटल टी से डिनोट होगा। तो यहाँ पे केल्विन ने ये बोला कि देखो कोई नया स्केल यहाँ पे नहीं है भाई, ये जो आपका सबसे लोएस्ट टेम्परेचर बॉडी का है किसी भी चीज़ का, उसी को हम जीरो मान ले रहे हैं, और इसके नीचे वैसे भी आपका टेम्परेचर जाएगा नहीं किसी भी चीज़ का। तो इसका मतलब Kelvin Scale में नेगेटिव टेम्परेचर पॉसिबल नहीं है। जीरो Kelvin लास्ट और लोएस्ट टेम्परेचर है जो कोई भी चीज़ अटेंड कर सकती है, नेगेटिव टेम्परेचर पॉसिबल नहीं है। फिर केल्विन ने कहा कि इसके डिविजन्स आप वैसे ही रहने दो जैसे आपका सेल्सियस स्केल में है। इसका मतलब अगर मैं यहाँ वन डिग्री ऊपर जा रहा हूं तो मैं यहाँ पे वन Kelvin ऊपर जा रहा हूं, यहाँ पे मैं टू डिग्री ऊपर जा रहा हूं तो यहाँ पे मैं टू Kelvin ऊपर जा रहा हूं। तो वन Kelvin, टू Kelvin। अब देखो माइनस टू सेवेंटी थ्री अगर मैं ऊपर गया तो मैं जीरो पे पहुंच जाऊंगा। तो इसका मतलब यहाँ पे भी अगर मैं माइनस, यहाँ पे अगर मैं टू सेवेंटी थ्री ऊपर जा रहा हूँ तो यहाँ पे भी मैं टू सेवेंटी थ्री ही ऊपर जा रहा हूँ। स्केल में कोई बदलाव नहीं किया था, बस जीरो को शिफ्ट किया था। तो इसका मतलब यहाँ पे देखो जैसे माइनस टू सेवेंटी थ्री हुआ तो ऊपर में माइनस टू सेवेंटी टू होगा, वैसे माइनस टू सेवेंटी वन होगा, ऐसे ऊपर ऊपर जा रहे हो ना। यहाँ पे भी वही होगा, जीरो होगा, यहाँ वन होगा, यहाँ टू Kelvin होगा, यहाँ थ्री Kelvin होगा। तो जब यहाँ पे आप जीरो पहुंच जाओगे तो जाहिर सी बात है कि आप टू सेवेंटी थ्री ऊपर पहुंच गए, तो यहाँ पे भी आप टू सेवेंटी थ्री ऊपर पहुंच जाओगे और ये वाला two seventy three point one five Kelvin हो जाएगा। इसका मतलब आपका जो आइस पॉइंट है, जो आइस पॉइंट की हम बात कर रहे थे, Kelvin Scale में आइस पॉइंट 273.15 Kelvin होता है। हालांकि आइस पॉइंट और स्टीम पॉइंट को देखकर Kelvin Scale नहीं बनाया गया था, ये तो भाई इसको ध्यान में रखकर बनाया गया था कि आपका लोएस्ट टेम्परेचर जो है उसको हम लोएस्ट वैल्यू जीरो डाल देते हैं। वैसे ही अगर आप सपोज करो ऊपर चलते जाओगे तो जीरो से लेकर आप हंड्रेड पे जा रहे हो तो मतलब हंड्रेड डिवीजन ऊपर चले गए, डिवीजन दोनों का एक जैसा है, तो अगर आप हंड्रेड डिग्री सेल्सियस ऊपर जा रहे हो तो यहाँ पे भी आप हंड्रेड Kelvin ऊपर जाओगे और फाइनली हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे पहुंचोगे तो यहाँ हंड्रेड ऊपर गए, इसमें भी आप हंड्रेड ऐड कर दो तो ये three seventy three point one five Kelvin हो जाएगा। इसका मतलब आपका जो स्टीम पॉइंट है Kelvin Scale में वो बहुत जाएगा three seventy three point one five Kelvin. तो बस यही आपका एब्सोल्यूट टेम्परेचर स्केल तैयार हो गया, जिसको हम लोगों ने नाम दिया है Kelvin Scale.
तो क्लियरली आपका absolute temperature scale देखोगे और सेल्सियस स्केल देखोगे तो एक सिंपल सा रिलेशन इन दोनों के बीच में बन जाता है। हमेशा देखो जब आपका टेम्परेचर मतलब ये जो ज़ीरो Kelvin था तो ये minus two seventy three point one five था। अब एक काम करते हैं, फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस हम इसको टू सेवेंटी थ्री ही लिखेंगे। Two seventy three point one five बार बार लिखने से बेटर है कि आप उसको टू सेवेंटी थ्री ले लो, कोई ज़्यादा हानि नहीं होगी, ठीक है। तो हम मान लेते हैं टू सेवेंटी थ्री है। तो आप देखोगे कि आपका जो टेम्परेचर स्केल यहाँ पे सेल्सियस स्केल है वो हमेशा टू सेवेंटी थ्री पीछे होगा Kelvin Scale से। जब ये जीरो था तो ये minus two seventy three, hundred ऊपर चला गया तो यहाँ जीरो पे आ गए। जब ये जीरो डिग्री सेल्सियस है तो Kelvin Scale में टू सेवेंटी थ्री आगे चला गया। तो कहीं भी आप देखोगे यहाँ पे हंड्रेड है तो Kelvin Scale three seventy three हो गया, मतलब इसके अंदर आपने टू सेवेंटी थ्री ऐड कर दिया। तो किसी भी टेम्परेचर में, सेल्सियस वाले टेम्परेचर में अगर आप टू सेवेंटी थ्री ऐड कर देते हो तो आपको Kelvin Scale का टेम्परेचर मिल जाएगा। इसका मतलब अगर सपोज करो टी आपका सेल्सियस स्केल है, सेल्सियस स्केल का टेम्परेचर है, और कैपिटल टी आपका absolute temperature scale बोल लो या फिर Kelvin Scale बोल लो, तो ऐसे केस में बताओ सेल्सियस वाले स्केल में अगर आप 273 ऐड कर देते हो, इनफैक्ट ये two seventy three one point है, अ, two seventy three point one five है, वन फाइव नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा। अगर आप टी में 273 ऐड कर देते हो तो आपको कैपिटल टी मिल जाएगा। ये कन्वर्जन है। अब हम इसका लेटर चेंज भी कर सकते हैं, क्योंकि इस टी को आप एक काम करो टी के लिख दो और इसको आप टी सी लिख दो plus two seventy three. Celsius temperature में 273 ऐड करोगे या 273.15 ऐड करोगे तो आप Kelvin Scale में पहुँच जाओगे। सिंपल रिलेशन है यहाँ पे, समझ गए। अब बात यह आती है कि सेल्सियस स्केल, Kelvin Scale और तीसरा आपका फ़ारेनहाइट स्केल, इनके बीच में क्या रिलेशन है। तो देखो ये रिलेशन ना, आप कोई भी स्केल, इवन कई बार क्या होता है ना, लोग अपने हिसाब से अपना स्केल भी डिफाइन कर सकते हैं। तो अगर आपके पास अलग-अलग स्केल है तो आपको ध्यान बस ये रखना है कि आपका स्टीम पॉइंट क्या है और आइस पॉइंट क्या है, इनके हिसाब से आप क्या करोगे, रिलेशन निकाल सकते हो। स्टीम पॉइंट और आइस पॉइंट, इसको मैं मिटा दूँ, चलो मिटा देता हूँ। स्टीम पॉइंट और आइस पॉइंट का आपको बस ध्यान रखना है और उससे आपको सारा रिलेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखो ये रिलेशन तो आपका फिक्स हो गया Kelvin का, T F is equal to T C plus two seventy three point one five. तो एक एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे आपको मैंने बोला कि भाई 40 डिग्री सेल्सियस या फिर सॉरी 40 डिग्री सेल्सियस है तो यहाँ पे इसका Kelvin, Kelvin में एफ लिख दिया, सॉरी, Kelvin में इसका क्या वैल्यू आएगा बताओ। तो आप क्या करोगे, ये रिलेशन यूज़ कर लो। 40 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे आपका टीसी दे के रखा हुआ है, आपको Kelvin में चाहिए तो इसमें बस 273 ऐड करना है। तो T K will be equal to T C plus 273, that is equal to 40 plus 273। तो ये कितना हो जाएगा बताओ, I think 313 Kelvin हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से आप कन्वर्जन कर सकते हो। इनकेस अगर आपको Kelvin में दिया है और आपको डिग्री सेल्सियस में निकालना है तो आप माइनस कर दो। जैसे मान लो आपको Kelvin में दे के रखा हुआ है कि टेम्परेचर अगर Kelvin में है 373 Kelvin, तो आप बताओ कि डिग्री सेल्सियस में कितना होगा। फॉर्मूला सिंपल है, T K is equal to T C plus two seventy three, T K की जगह पे 373 डाल दो, is equal to T C plus two seventy three. तो टी सी का वैल्यू कितना हो जाएगा, 373 minus two seventy three and that is equal to 100 degree Celsius. इसका मतलब ये कि अगर 373 Kelvin है तो इसका मतलब वो 100 डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा, राइट। कई बार लोग क्या करते हैं, अपने हिसाब से कोई नया टेम्परेचर स्केल डिफाइन कर देते हैं। तो पहले हम एक काम करते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं कि अगर इन तीनों में आप रिलेशन भूल जाते हो पर आपको आइस पॉइंट और स्टीम पॉइंट याद है तो आप रिलेशन बड़े आसानी से निकाल सकते हो। देखो लास्ट केस में उन्होंने ऑलरेडी रिलेशन निकाला था, मैं पहले यहाँ पे ऐसे ही बता देता हूँ। जब उन्होंने लास्ट में निकाला था T F minus thirty two upon one eighty is equal to T C upon hundred, ये रिलेशन पहले से निकला हुआ था। यहाँ आप देखोगे तो टी सी का वैल्यू यहाँ से क्या आएगा बताओ, T C will be equal to, इसको साइड भेज दो तो T K minus two seventy three point one five हो जाएगा। तो टी सी की जगह पे आप क्या लिख दोगे, T K minus two seventy three, मैं पॉइंट वन फाइव रहने देता हूँ, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो ये रिलेशन वैसे ही आ गया तीनों में, आप देख सकते हो। यहाँ पे फ़ारेनहाइट, यहाँ पे सेल्सियस और यहाँ पे Kelvin टेम्परेचर। लेकिन इसको निकालने का एक और तरीका है, आप आइस पॉइंट और स्टीम पॉइंट को ध्यान में रखो। जैसे मान लो यहाँ पे सेल्सियस के से हमको पता है कि आइस पॉइंट 0 डिग्री सेल्सियस है, फ़ारेनहाइट में हम लोग को पता है कि यही आइस पॉइंट आपका 0 डिग्री सेल्सियस पे आइस पॉइंट यहाँ पे जो उसका लोएस्ट टेम्परेचर कितना था, 32 डिग्री फ़ारेनहाइट, है ना। वैसे इस केस में इसका जो 100 डिग्री सेल्सियस स्टीम पॉइंट था और इस केस में इसका स्टीम पॉइंट जो था वो 212 डिग्री फ़ारेनहाइट था, अगर आपको याद होगा तो। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, देखो 0 डिग्री सेल्सियस पे आपका Kelvin टेम्परेचर हम लोग को मालूम है कितना था, three seventy, sorry, two seventy three Kelvin. इसका आइस पॉइंट 273 Kelvin था, क्योंकि इसका जीरो जो है वो माइनस टू सेवेंटी थ्री पे जा रहा था। तो Kelvin Scale में जीरो के पास क्या होता है, 273 होता है। और फाइनली इसका 100 डिविजन्स है, इसका कितना है टोटल 180 डिविजन्स है, और Kelvin Scale का और सेल्सियस स्केल का नंबर ऑफ डिवीजन सेम होता है, तो यहाँ पे भी आपका क्या हो जाएगा, 100 डिवीजन्स हो जाएगा। तो आप 273 से पहुँच जाते हो यहाँ पे 373 Kelvin पे। समझ गए? इस तरह से सबका हमारे पास आइस पॉइंट और स्टीम पॉइंट आ चुका है। तो ये नीचे वाला सारा आइस पॉइंट है, लोएस्ट टेम्परेचर, और ऊपर वाला सबका स्टीम पॉइंट है। अब करना क्या है, देखो आप कोई भी पॉइंट यहाँ पे उठा लो, मान लो कोई भी टेम्परेचर उठा लो बीच में से, मुझे तीनों के बीच में रिलेशन चाहिए ना, तो ये टेम्परेचर आपका हो जाएगा टी के, ये टेम्परेचर हो जाएगा उसी, उसी से रिलेटेड ये टेम्परेचर हो जाएगा टी सी, और ये हो जाएगा आपका टी एफ। फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर, सेल्सियस में टेम्परेचर और Kelvin में टेम्परेचर, आपको तीनों के बीच में रिलेशन निकालना है। तो करना क्या, देखो टी के, पहले काम करते हैं फ़ारेनहाइट से स्टार्ट करते हैं, चलो टी एफ, उसके बाद माइनस लिखो और उसके बाद फिर आइस पॉइंट का वैल्यू लिख दो। आइस पॉइंट कितना है, 32, divided by number of divisions, number of divisions 180। समझ गए? कोई भी रैंडम टेम्परेचर का वैल्यू माइनस लोएस्ट वैल्यू लिखो जो कि आइस पॉइंट है, आइस पॉइंट का वैल्यू लिखो और divided by number of divisions ice point और स्टीम पॉइंट के बीच में। ये काम हो गया, is equal to. दूसरा टेम्परेचर स्केल पे चलते हैं, वही काम करना है, वही रैंडम टेम्परेचर टीसी जो कि टीएफ से रिलेटेड हो या टीएफ के करस्पॉन्डिंग हो, फिर minus ice point divided by ice point और स्टीम पॉइंट के बीच में number of divisions is equal to, इस पे आ जाते हैं T K minus ice point का temperature 273 divided by number of divisions ice point और स्टीम पॉइंट के बीच में 100। आ गया भाई रिलेशन। तो अगर आप कभी बीच में रिलेशन भूल भी जाओ तो आप इसका यूज कर सकते हो। और दूसरी बड़ी बात यह है कि अगर आपको कोई दूसरा नया टेम्परेचर स्केल डिफाइन करके दे दिया जाए तो आप इस तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। समझ गए? दूसरी इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखना है कि टेम्परेचर का जो डिफरेंस होता है, जैसे यहाँ पे अगर सपोज करो मैं 3 डिग्री ऊपर चला गया तो यहाँ पे मैं कितना डिग्री ऊपर जाऊँगा, इन दोनों का नंबर ऑफ डिविजन्स एक जैसा होता है, तो अगर मैं 3 डिग्री ऊपर यहाँ जा रहा हूँ तो यहाँ पे भी 3 डिग्री ऊपर उतना ही जाऊँगा, पर यहाँ पे अलग जाऊँगा क्योंकि यहाँ पे एक एक डिवीजन को एक एक फ़ारेनहाइट यहाँ पे 180 डिविजन्स किया गया है, तो इनमें डिफरेंस होगा। तो अगर आपको टेम्परेचर डिफरेंस दो पॉइंट के बीच में कैलकुलेट करना है तो आप सीधा सीधा रिलेशन देखो, डेल्टा टी एफ अपॉन 180, इस इक्वेशन का यूज करना, delta T C upon 100 is equal to delta T K upon 100। समझे? तो अगर मैं आपसे ये बोलूं कि मैं, अ, increase in temperature, increase in temperature, किसी बॉडी का टेम्परेचर हम लोग ने 10 डिग्री से इंक्रीज कर दिया तो भाई फ़ारेनहाइट में बताओ कि कितने कितने फ़ारेनहाइट से हमने इंक्रीज किया। केल्विन में तुम सीधा बोल सकते हो, देखो यहाँ पे इस इक्वेशन में साफ साफ दिख रहा है delta T C is equal to delta T K. जितना आपने टेम्परेचर इंक्रीज किया है डिग्री सेल्सियस में, केल्विन में भी उतना इंक्रीज होगा। दोनों का डिवीजन एक जैसा है। अगर यहाँ 10 डिग्री ऊपर जाते हो तो यहाँ, या, यहाँ पे, तो यहाँ पे आप 10 केल्विन ऊपर जाओगे, यहाँ अलग हो जाएगा। तो अगर मैंने 10 डिग्री से टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया है तो मुझे एक बात बताओ कि कितने फ़ारेनहाइट से इंक्रीज किया है। तो आप ये रिलेशन यूज कर लो, delta T F upon hundred, delta T F upon hundred is equal to delta T C upon, sorry one eighty है यहाँ पे, वन एटी अपॉन हंड्रेड, राइट। और हमने टेम्परेचर इंक्रीज किया है यहाँ पे, जीरो जीरो कैंसिल, तो यहाँ पे delta T F upon eighteen is equal to delta T C is ten, ten divided by ten one, ये एटीन चला जाएगा, so delta T F is eighteen degree Fahrenheit. तो अगर आपने टेन डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज किया है टेम्परेचर, इसका मतलब आपने एटीन डिग्री फ़ारेनहाइट से टेम्परेचर इंक्रीज किया है। ओके, चलो एक आध क्वेश्चन कर लेते हैं इसके ऊपर। चलो क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या है, on a new scale of temperature, एक नया टेम्परेचर स्केल डिफाइन किया गया जो कि लीनियर है। Freezing and boiling points, freezing मतलब यही आपका आइस पॉइंट हो जाएगा, बॉइलिंग पॉइंट मतलब आपका स्टीम पॉइंट। तो ये आपका आइस पॉइंट है उस स्केल पे, और कुछ अलग ही यूनिट यूज किया है क्योंकि कोई नया टेम्परेचर स्केल यहाँ पे इन्होंने डिफाइन किया है। आइस पॉइंट 39 डिग्री है डब्ल्यू एंड स्टीम पॉइंट आपका 239 डब्ल्यू है। What is the temperature on new scale? New scale का क्या टेम्परेचर होगा corresponding to 39 degree Celsius on Celsius scale? तो सेल्सियस स्केल पे अगर 39 डिग्री सेल्सियस है तो नए स्केल में W के टर्म्स में 39 के करस्पॉन्डिंग कौन सा टेम्परेचर होगा, ये आपको पूछा गया है। तो हमको क्या करना है, डिग्री सेल्सियस और W जो नया स्केल है इनके बीच में रिलेशन चाहिए। रिलेशन का मैंने आपको तरीका बताया था, आइस पॉइंट स्टीम पॉइंट दोनों का देख लो। तो अगर मैं नए स्केल की बात करूं तो इसका आइस पॉइंट इन्होंने क्या कहाँ पे दे रखा है, अ, 39 पे। आइस पॉइंट है 39 पे और आपका स्टीम पॉइंट जो है वो 239 पे है। और देख लो इनके बीच में कितने डिविजन्स हैं। नाउ सी 39 और 239, 239 माइनस 39, 239 माइनस 39 will be 200, तो 200 डिविजन्स हो गए ना। उसी तरह से अगर सेल्सियस स्केल में हम देखें तो आइस पॉइंट 0 डिग्री सेल्सियस और स्टीम पॉइंट आपका 100 डिग्री सेल्सियस होता है। इनके बीच में हम लोग को पता है टोटल 100 डिविजन्स होते हैं, राइट। अब निकालते हैं हम लोग वैल्यू, दोनों के बीच का रिलेशन। तो मान लो ये टी डब्ल्यू है और इसी के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे आपको मिल जाएगा टी सी, राइट। तरीका क्या था बताओ, T W minus ice point divided by number of divisions between ice point and steam point, that is 200, is equal to T C minus zero upon number of divisions between them is hundred. तो यहाँ से आपको क्लियरली दिखेगा zero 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 cancel हो जाएगा। और हमको ये बोला है तो रिलेशन सीधा आ गया ना, T W minus thirty nine upon two is equal to T C. हमको बोला है कि अगर सेल्सियस स्केल में थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस है तो आप बताओ कि डब्ल्यू वाले स्केल में कितना होगा। तो टी डब्ल्यू ढूंढना है, टी सी का वैल्यू आपको ऑलरेडी दे रखा है thirty nine upon two is equal to T C का वैल्यू थर्टी नाइन दे रखा है, तो थर्टी नाइन ये टू वहाँ चला जाएगा, तो T W will be equal to T W minus thirty nine is equal to thirty nine multiplied by two कितना हो जाएगा seventy eight. So T W is equal to seventy eight plus thirty nine that is equal to one one seven degree W and this is your option D. चलो एक और क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। A thermometer with an arbitrary scale, again एक कोई नया स्केल है which has ice point minus twenty degree W and steam point one eighty degree W. अब डब्ल्यू की जगह पे वो कोई दूसरा लेटर भी यूज कर सकते हैं, वो देख लेना। When the thermometer reads five degree W, thermometer का फिलहाल इस स्केल में रीडिंग फाइव है। सेंटीग्रेड थर्मोमीटर रीड्स, सेंटीग्रेड का मतलब सेल्सियस होता है, तो कई बार वर्ड वो सेंटीग्रेड भी यूज करते हैं, तो घबराना नहीं है, इसका मतलब ये सेल्सियस स्केल की ही बात कर रहा है वो। तो अगर ऐसे स्केल में फाइव रीडिंग आपका दिखा रहा है तो सेल्सियस में उसकी क्या रीडिंग होगी? सेम तरीका है, वैसा ही आपको यूज करना है। पहले देखो आप आइस पॉइंट, स्टीम पॉइंट, इसका आइस पॉइंट कितना दिया हुआ है, माइनस ट्वेंटी, ओके, और स्टीम पॉइंट, स्टीम पॉइंट है वन एटी। अब इनके बीच में टोटल कितने डिविजन्स होंगे? नंबर ऑफ डिविजन्स के लिए आपको क्या करना होगा, इसमें से आइस, सॉरी स्टीम पॉइंट में से आइस पॉइंट माइनस कर लो, तो one eighty minus minus twenty. अब देखो ये माइनस ट्वेंटी है, मतलब जीरो के भी नीचे है, तो वन एटी से लेकर जीरो तक तो आपके टोटल वन एटी डिविजन्स हो गए, और जीरो से फिर और ट्वेंटी नीचे है, तो टोटल कितने हो जाएँगे, one eighty plus twenty and that is equal to two hundred. तो मतलब टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक टू हंड्रेड डिविजन्स हैं। चलो भैया ठीक है, बाकी सेल्सियस वाले स्केल का तो आपको पता ही है, जीरो डिग्री सेल्सियस से लेकर ये जाता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, आ, स्टीम पॉइंट में, और टोटल हंड्रेड डिविजन्स होते हैं। यहाँ पे आप टेम्परेचर टी डब्ल्यू लिख दो और उसी का करस्पॉन्डिंग टेम्परेचर यहाँ पे टी सी लिख दो। नाउ टी डब्ल्यू कैसे निकालते हैं relation, T W minus ice point, ice point minus twenty हो जाएगा, ध्यान रखना, T W minus minus twenty whole upon one eighty is equal to, sorry one eighty नहीं, sorry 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 Total number of divisions between ice and steam point is 200, 200 आ जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ पे देखो TC minus zero upon total divisions is 100, ये, ये जाएगा। के डब्ल्यू का वैल्यू इन्होंने दे रखा है 5, टी सी का वैल्यू ढूंढना है तो ये हो जाएगा 5 minus minus plus 20 upon 2 is equal to T C. तो ये twenty, T C is equal to हो जाएगा 25 divided by 2, that is equal to 12.5 degree Celsius. So that is your answer, 12.5 degree Celsius. तो आई होप ये कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो चुके होंगे और बाकी के क्वेश्चन अब आप सॉल्व कर सकते हो इस टॉपिक से रिलेटेड। मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.